हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Class 6th की worksheet No 34, जो कि 15 nov 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों English. और आज जो हम टॉपिक समझने वाले हैं वो है Simple Present Tense. तो सबसे पहले हम ये समझते हैं, यहाँ पे हमें देखो 15 वर्ब्स दे रखी हैं, हमें इन सब में ये देखना है कि किसमें एस लगेगा और किसमें ई एस लगेगा। तो देखो अगर हम सीज लिखना चाहें तो हम सिर्फ एस लगाएंगे। सेकंड प्ले प्लेज हो जाता है, टीच का टीचेज होगा, ई एस लगेगा, बाइट का बाइट्स आ जाएगा, हेल्प का हेल्प्स आएगा, वर्क वर्क्स हो जाएगा, कैचेज में ई एस लगेगा, मैच मैचेस ई एस लगेगा, swim swims, watch watches, buy buys, cut cuts, go goes, come comes and bring brings. तो इस तरीके से आप इनके, अ, एस या ई एस लगा के इनको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है question number 2, choose the correct option. First part है Reena dash her room every day, tidies या टिडी। टिडी का मतलब होता है साफ करना। तो रीना क्योंकि सिंगुलर है तो इनकी जो वर्ब है उनके साथ एस या ई एस का यूज़ होगा, यानी ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इस तरीके से सेंटेंस बनेगा Reena tidies her room every day. Second है we listen to the music every day. We plural है, प्लूरल के साथ जो वर्ब आती है उसके साथ एस या ई एस का यूज़ नहीं होता है, तो इसका भी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। थर्ड है Meena usually watches television in the evening, यानी, अ, मीना जनरली शाम को टेलीविज़न देखती है। अब मीना यहाँ पे सिंगुलर है तो इसमें वर्ब के साथ एस या ई एस का यूज़ होता है, तो इसका भी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। फोर्थ पार्ट है they do their homework every day, वो अपना होमवर्क हर रोज़ करते हैं। दे यहाँ पे प्लूरल है, प्लूरल के साथ जो वर्ब आएगी उसमें एस या ई एस का यूज़ नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन बी यानी डू इसका करेक्ट आंसर है। फिफ्थ है the girls, देखो द गर्ल्स प्लूरल है तो इसके साथ आएगा प्ले, क्योंकि प्लूरल के साथ एस या ई एस का यूज़ नहीं होता है। तो ये सेंटेंस बनेगा the girls often play with the dolls, जो लड़कियां हैं वो अक्सर डॉल्स के साथ खेलती हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सिक्स्थ पार्ट है I brush my teeth every day, मैं रोज़ अपने दांतों से को ब्रश करती हूँ, ठीक है, या करता हूँ। तो आई के साथ जो वर्ब आती है उसमें एस या ई एस का यूज़ नहीं होता है, ठीक है। अ, उसके बाद है third question, rewrite the sentences with the new subjects from the brackets. देखो ये sen-, हमें सेंटेंसेस दे रखे हैं, इनके सामने कुछ और सब्जेक्ट्स दे रखे हैं और इन सब्जेक्ट को इन सब सब्जेक्ट से रिप्लेस करना है हमें, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट में हमें दिखा रखा है Sudha likes to eat ice cream, Sudha को हमें रिप्लेस करना है आई से, तो ये आ जाएगा I like to eat ice cream, क्योंकि आई के साथ जो वर्ब है उसमें एस या ई एस का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ देखो लाइक्स में हुआ था जबकि यहाँ लाइक में नहीं करेंगे, ठीक है। सेकेंड सेंटेंस है we go to the zoo every Saturday. अब वी की जगह यूज़ होना है रीता का, तो यहाँ पे आ जाएगा रीता। अब गो यहाँ पे है तो गो के साथ एस या ई एस का यूज़ होगा क्योंकि रीता एक सिंगुलर नाउन है, ठीक है। तो आ जाएगा goes to the zoo every Saturday, every Saturday, ठीक है। तो इस तरीके से बस गो की जगह गोज आ जाएगा, बाकी सब सेम रहेगा। थर्ड पार्ट है my brother speaks English well. अब my brother ये सब्जेक्ट है, इसको रिप्लेस करना है दे से, तो my brother की जगह आप लिखेंगे दे। उसके बाद देखो यहाँ पे जो स्पीक्स है ये चेंज हो जाएगा और ये बन जाएगा स्पीक, दे स्पीक आगे आ जाएगा English, they speak English well, वो अच्छी English बोलते हैं। अब दे क्योंकि प्लूरल है इसलिए इसकी वर्ब के साथ एस या ई एस का यूज़ नहीं हुआ है। एंड फोर्थ पार्ट है we water the flowers in two days, हम दो दिन में प्लांट्स में पानी डाल देते हैं, ठीक है। <clears throat> तो अब यहाँ पे वी की जगह हमें यूज़ करना है ही, यानी और ही सिंगुलर है तो इसके साथ वाटर के साथ एस या ई एस का यूज़ होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे we waters the flowers, we waters the flowers in two, आगे आ जाएगा डेज, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारे English की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। एंड बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस आपको बहुत ही आसानी के साथ मिल सके। Thank you.